खरमास के समय कौन कौन से कार्य करने चाहिए, कौन से कार्य नहीं करने चाहिए, इस विषय पर वैसे तो मैं वीडियो बना चुका हूं, परंतु फिर भी बहुत से लोगों के कमेंट आ रहे हैं, मैसेजेज आ रहे हैं कुछ चीज़ों के बारे में जानने के लिए, इसलिए इस संबंध में यह वीडियो हमें बनानी पड़ रही है। आशा है इस वीडियो को देख लेने से आपकी समस्त शंकाएं दूर हो जाएंगी। कमेंट करके यह ज़रूर बतलाइएगा कि वीडियो आपके लिए कितनी उपयोगी थी। मैं हूं काशी वाराणसी से पंडित सतीश चंद्र पांडे Acharya Kashyap. यदि आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पर सेट कर दें, क्योंकि हम इसी तरह की प्रामाणिक व्रत पर्व त्यौहार, ज्योतिष कुंडली, वास्तु तथा ग्रह बाधा निवारण संबंधी वीडियो लाते रहते हैं। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा तथा ज़रूरतमंदों तक इसे अवश्य शेयर करिएगा। आइए इस महत्वपूर्ण वीडियो का शुभारंभ करते हैं। मित्रों, जैसा कि हम जानते हैं कि विवाह, यज्ञोपवीत, मुंडन, गृहारंभ, गृह प्रवेश आदि के मुहूर्त इस खरमास में नहीं बनते, इसलिए यह मांगलिक कार्य खरमास में नहीं किए जाते। परंतु आज हम कुछ विशेष बातों के बारे में जानेंगे, खरमास से संबंधित सभी प्रश्नों के समाधान को जानेंगे। प्रश्न है, विवाह तय हो चुका है तो क्या विवाह की खरीदारी इस माह में कर सकते हैं या नहीं कर सकते? तो मित्रों, इसका जवाब यही होगा कि आप कर सकते हैं, क्योंकि फिर आपको समय नहीं मिलेगा, इसलिए इस कार्य को आपको निपटा लेना चाहिए। क्या हम पहले से बुकिंग की हुई गाड़ी ला सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल ला सकते हैं। यदि आप खरमास से पहले कोई वाहन बुक कर चुके हैं और उसकी डिलीवरी आपको खरमास में मिल रही है तो अपने कार्य की स्थिति देखते हुए निर्णय कर लें। यदि कंपनी आप दोनों रुक सकते हो तो न लें, अन्यथा गाड़ी घर लाएं। क्या हम पहले से लिए किराए के घर में जा सकते हैं? हाँ, जा सकते हैं। चूँकि एक माह का किराया आपको अतिरिक्त भरना पड़ेगा। तथापि यदि आपके पास अभी रहने का ठिकाना है और आप बिना कष्ट के एक माह रह सकते हैं तो रह लें, अन्यथा नए किराए के घर में प्रवेश कर लें। पहले से यात्रा निश्चित है, टिकट बन चुका है, तो क्या यात्रा कर सकते हैं? आजकल की भागदौड़, नौकरी चाकरी की स्थिति में बहुत सारी बातों को नज़रअंदाज करना पड़ता है। चूँकि आपको अपने काम पर लौटना है, टिकट बन चुका है, यात्रा का दिन सुनिश्चित हो चुका है और यदि आप नहीं जाते हैं तो आपके जीवन पर इसका प्रभाव पड़ सकता है, इसलिए आपको यात्रा करनी चाहिए। मैंने एक दुकान लिया है, क्या उसकी ओपनिंग कर सकता हूँ?
देखें, यदि खरमास भर रुकने से आपको कोई परेशानी नहीं हो रही है तो रुक जाइए, अन्यथा अपना रोजगार शुरू करिए। क्या नया वस्त्र पहन सकते हैं? जी हाँ, आप नया वस्त्र धारण कर सकते हैं, नया नया भोजन कर सकते हैं। क्या खरमास में शादी की बात चलाना भी अशुभ होता है? जी नहीं, आजकल तो फ़ोन पर भी सारी बात हो जा रही है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। लड़का लड़की देखने जाना, परीक्षा, तिलक, मंगनी, गोद भराई आदि कार्य न करें। क्या खरमास में सत्यनारायण भगवान की पूजा कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। इस महीने में तो और भी पूजा पाठ करना चाहिए। पूजा व्रत आदि में कोई दोष नहीं है। क्या प्रदोष व्रत प्रारंभ कर सकते हैं? जी हाँ, कर सकते हैं। किसी भी व्रत को करने में कोई भी दोष नहीं है। खरमास में तीर्थ स्थान में जाना और पूजा करवाना फलदायी होता है क्या? जी हाँ, अवश्य फलदायी होगा, इसमें आपको कोई भी दोष नहीं लगेगा। सूर्य भगवान को खरमास के समय जलदान स्टार्ट कर सकते हैं क्या? जी हाँ, बिल्कुल शुरू कर सकते हैं। खरमास के महीने पौष में तो रविवार व्रत भी किया जाता है, जो कि हर कार्य की सिद्धि देने वाला कहा गया है। यदि आप लोग पौष रविवार के संबंध में जानने के इच्छुक हैं तो प्लेलिस्ट में आपको रविवार व्रत के संबंध में वीडियो मिल जाएगी। क्या खरमास में लक्ष्मी हवन, देवताओं का हवन आदि कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। इसके लिए कोई भी मनाही नहीं है, कोई भी दोष नहीं है। क्या खरमास में सर्विस की ज्वाइनिंग कर सकते हैं? यदि आपको कंपनी महीना भर का अतिरिक्त समय दे रही हो तो रुक लें, अन्यथा बिल्कुल ज्वाइन करें, नहीं तो आप लेट हो सकते हैं। तो मित्रों, ऐसे ऐसे कुछ प्रश्न थे जिनका समाधान हमने करने की कोशिश अपने वीडियो में की है। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बतलाइएगा, लाइक अवश्य कर दीजिएगा। इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारियों को देखने के लिए बने रहें हमारे साथ। नमस्कार, जय विश्वनाथ।